हेलो गाईज विलकम टेमकेश टुटोरियल्स इस वीडियो वह लोग शियर फोस डाग्राम और बेंडी मोमेंट डाग्राम का दूसरा वालो क्वेश्चन सौल करने वाला हूं इसको आखती तर दिखिएगा इस इस फिगर मैसा है ना कि आपको कोई भी पॉइंट लोड यहां है और इसी से हम लोग पूरा पूरा शियर फोस डाग्राम और बेंडी मोमेंट डाग्राम को आपके ड्राव करेंगे तो एक कुश्चन बहुत इंपॉर्टन है इसको आखती तर दिखिए तो पहले जो हमको निकालना का पड़ेगा रियक्शन फोस निकालना पड़ेगा ओ यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है दो कपल लगा दो मोमेंट लगा हुआ है इस मोमेंट की वाल्यू एम इस मोमेंट की वाल्यू एम एक हिंज एक रोलर सपोर्ट अप्र लगा हुआ हुआ है तो यहाँ पर कोई भी तो मुझे देखो क्या मिलेगा वाई ए आपको उपा जा रहा है आज भी आपको उपा जा रहा है तो यह अपने क्या होगा जीरो की इक्वेट जीरो इक्वेट हो जाएगा क्योंकि एफ एक्स और आपको इंक्लूड नहीं करते हैं कका अच्यों का बढ़度 ले प्राइफ आपको इसे प्राइब नहीं चार्ण लोगा तो यहां प्राइब टो तो जीत इस एल तो आज भी इंटु एल हो जाएगा अपने ये ओकी ठीक और देखो अपने पॉसिक्टिव निगेटिव यह अपने क्या है एंटी क्लॉकवाइज है तो अगर मैं सी के बॉट लेता हूं तो देखो तो यह एम जो है यह क्लॉकव कर रहें कि नहीं तो इस इस माइनस ए यह कैसा अपना यह स्टेप से की नहीं विच इस एंटी क्लॉकवाइज तो अपने प्रश्चेज़ जाएगा इस एम को जब वहां पर ट्रांस कर दो तो अपने क्या होगा यह माइनस एम हो जायागा और यहां पर डिवाइड कर देंगे तो मुझे आपर देखो क्या मिला आर बिक्लूस टू माइनस एम अपने एल ओकी अब सिंस यहां पर वाइड प्लस आर बी अपने क्या जीरो है अगर आल ऑज पॉजिटिव अफ दिस है तो यह क्या होगी नीगिटिव अफ दिस है तो इसके वीच्व जोग पॉजिटिव दिस होगा तप दो आपस में कैंसल मैं आपको बता चुका हूँ, आपको अच्छे समझा चुका हूँ, कि R, B और Y, A की value को कपन कैसे निकालेंगे, अब हम कहा करेंगे, moment, सोई, shear force निकालना start करेंगे, तो देखो यहाँ पे, A और B की बीच मगर देखेंगे, तो सिर्फ दो ही जगा ऐसे, जहाँ पे अपना moment add कर रहा है, यहाँ पे कोई भी force यहाँ पे add नहीं कर रहा है, ना तो यहाँ पे कोई point load दिया हूँ, ना कोई UDL दिया है, ना कोई UVL दिया है, कुछ भी यहाँ भी नहीं डिया है, तो हम क्या करेंगे, जो shear force निकालेंगे वो कहा कर निकालेंगे diet A से लेके B तक कर निकालेंगे तो यहाँ पर लिखो shear force in A B ओके तो यहाँ पर लिखो S X लिखो और X के विले कहा रहेगी प्रम A से रहेगी ठीक है किस टाप से लिखो तो इसका अगर मैं अलग से draw कर दो सेक्षन अपना X X हो गया इस X X को कहीं भी जाँ तो draw कर सकता है तो let's suppose मैं आप इसको draw कर देऊंगे तो यहाँ पर अपना A है कि नहीं देखो A पर अपना क्याइट कर दा है Y A which is equals to M upon में L तो this is M upon L ओके ठीक हैं अब यहाँ पर देखो और जब बनाऊंगे तो यह अपने क्या रहाएगा M upon L हो जाएगा this is M upon L और जो X की value है that is from A मैं और यहाँ लिख चुगा हूँ जो section अपन काटे है X X का उसका जो distance है X ठीक है वो कहाँ से अपन ले रहे A से ले रहे ठीक है तो X की जो range से देखो कहां से कहां तक रहेगी यहाँ पर X के value 0 है और यहाँ पर अपने X के लिख इतनी है L है तो यह जो है 0 to कहां तक रहे यह L तक का जाएगा अपना यह ठीक है तो यहाँ पर गर मैं S A निकाल दो कितना आएगा यह M by L आएगा और अगर मैं S B निकालता हूँ तो यह भी अपने क्या होगा M by L ही होगा ठीक है क्योंकि यहाँ देखो कोई X है ही नहीं अब चुक्कि हाँ पर X का power क्या 0 है X नहीं है तो यह अपना क्या रहेगा throughout constant रहेगा M by L रहेगा तो यहाँ से इसको ऊपर चड़ियाओ यहाँ से इसना आप ऊपर आजाओ इसको जो आपस में आप जोइन कर लो ओके इस इस पॉजिक्टिव एंडिस लेंध इस लेंध इस इस हाइट इस M by L ओके ठीक है तो यह मुझे मुझे मिल गया फिर C D की बीच में निकालेंगे फिर अपन D और B की बीच में निकालेंगे की A और C की देखो यहाँ पर C कापल लगा हुआ है मतलब bendy moment वहले के इसमें जाए couple लगया फिर कोई load लगे हमको उसके बीच में निकाला हुँ पड़ेगा तो देखवे आप एक AC बीच में होगा, एक CD बीच में होगा, एक अपना, DB की बीच में होगा, पहलों क्या क्रोंपे देंगे, AC बीच में निकाले, तो बंडी-मोमेंट इम, AC, rousपड, MX, निकाले लेंगे, मोमेंट निकालेंगे, X के लिए कहा से लेंगे अपन, X from A लेंगे, ठीक है, पर इसको मैं एक बार डॉकर लेता हूँ, किस टैप से बने गई है, यह अपना बन गया है, Y A, that is M upon L, ओके, यह अपना होगया section, X, X, और यह अपना होगया distance from A, X की जो है, distance कहा से होती है, A से होती है, ठीक है, तो this is how much, this is M upon, यह जो आपके value दिये, this is, अपना यह अपना क्या है, reaction force है, तो reaction force को अपन जब, distance से multiply करें, तो मुझे क्या मिलेगा, moment मिलेगा, तो this is M upon L into X होगा, और जो X का range होगा, that is from 0 to L by 3, तो यहाँ पे लिखो, sorry, 0, less than equals to X, less than equals to L upon 3, यह अपना होगया है, अब हम कहा से क्या निकालेंगे, M A निकालेंगे, और M C निकालेंगे, M A निकालेंगे, M A निकालेंगे और M यहाँ पर क्या निकालेंगे, C निकालेंगे, तो देखो, M A मतलब क्या है, X के लिए क्या होगा होगा, 0 हो जाएगी, तो this is 0, वैसे गर मैं निकालूंगा, momentable point C निकालूंगा, ठ तो देखो यहाँ प्रकाई आगा एकसे को लिए L अपर में 3, ओके, यहाँ पर L याँ पर 3 है कि नहीं, तो L यहाँ पर इसको अपर चाहिए, तो कैसा रहेगा तो यहाँ पर 0 पर है और यहाँ पर आपने क्या है, M बाई 3 पर है, ठीक है, तो इसको लेकर आपने आपने जोड तो अब हम क्या निकालेंगे C और D की बीच में निकालेंगे तो यहाँ पर लिखो bending moment in C D यहाँ पर देख लो कैसा बनेगा इसको डॉकर लेकर पहले फिगार को थोड़ा बड़ा बनाएंगे यहाँ पर अपना आएगा M by L जो अपना क्या है Y A की value है यहाँ पर होगे अपना X यहाँ पर कोई point लेखो C जहाँ पर अपना कपल लगा देशी M दिख लो यहाँ पर कपल लगा ऐसा M दिया हो यहाँ पर और यहाँ पर अपना क्या लेंगे X section है अपना और जो X की distance ओपन कहा से लेंगे हमेशा A से लेंगे तो आप यहाँ पर क्या निकालेंगे M X निकालेंगे M X और X की लिख रहा से है X is from A तो this equals to देखो क्या राएगा इस section के बाउट अगर मैं इसको बोलूँ देखो यह अपना क्या उपचाड़र है कि नहीं ठीक है उपचाड़र अपने क्या पॉजिटिव हो जाएगा ठीक है तो this is M into L into M upon L into X तो M upon L यह अपना क्या reaction force हो गया इसको X से multiply कर लो तो इसने क्या होगा यह moment हो गया अब इस point के बाउट देखो तो देखो यह अपना क्या है point C है यह अपना क्या section है यह अगर देखो गये तो यह कैसा है ऐसा है तो यह भी जो है देखो तो इस beam को उपा ढखे लिए कोशिश का रहे कि नहीं तो यह अपना क्या होगा क्या होगा कॉन से moment होगा होगा यहाँ पर sagging moment होगा तो sagging moment पतला positive होगा तो यहाँ पर लिखो plus M इसको ऐसा bracket में डाल दो यह अपना क्या को M upon LN2X plus M होगा और यहाँ पर जो length होगी X की range होगी that is from L by 3 less than equals to X less than equals to 2L upon me 3 क्योंकि यहाँ पर यहाँ से अपना कितना दिया होगा यहाँ से यहाँ कितना L by 3 है और यहाँ तक का यहाँ से अगर distance लेंगे तो अपना क्या होगा 2L by 3 होगा तो यह अपना मिल गया है अब उन क्या निकालेंगे M C निकालेंगे ठीक है इससे point के part 3 से पर निकालते हैं इस point के part और इस point के part दोने के part मुझे निकाला राते हैं तो अगर मैं M से लूँगो तो यहाँ पर X के लिए कितने होगी L by 3 हो जाएगी तो इस पर रखो आप M by L into L by 3 plus M तो L will cancel This is M by 3 plus M which is equals to 4M by 3 यह अपना होगी M से के value अब मुझे निकाला कि M D के लिए निकालनी है तो X के लिए कितने होगी 2L by 3 हो जाएगी है ठीक है तो इसको solve करो This is M by L into 2L by 3 हो गया है प्लस M कर लो यहाँ ठीक है तो यहाँ का L इससे cancel हो कि नहीं तो this is 2M by 3 हो गया प्लस M which equals to 5M upon me 3 तो इसको भी जो अपने हैं यहाँ आपना कितना है 4M by 3 है तो this is M by 3 तो यहाँ पर मौलब अपना क्या है 4M by 3 है This is 4M upon me 3 और 5M upon 3 क्या है इसको horizontal थोड़ा उपर ले लो This is 5M upon me 3 तो इसको अपने हैं जोड़े लिए हैं जोड़े आपका ही है अब मुझे करना है क्या है D से B पर निकालना है ठीक है तो यहाँ पर लिखो bending moment in D B तो MX लिखो यहाँ पर ठीक है Again X is from A और यहाँ पर इसको डॉकर लिए थोड़ा सा Okay This is X, X section यहाँ अपना क्या लागेगा M by L लागेगा इस point के बाट मानलो यह अपना point कौन सा C वाला point है जहाँ पर अपना क्या लागा है Moment लागा हुआ है M और यह वाला point मानलो क्या अपना है यह point है D जहांकि ऐसा लागा हुआ This is 2M Okay जहांकि दोनों क्या opposite nature है ठीक है तो देखो यहाँ अपना क्या हो जाएगा This is M X के वह लिए कहां से कहां तक होगी From A से होगी A से इस section तक है This point is M A Okay तो this is M by L into X यह अपना हो गया पहला अब इसके लिए हो हम दोनों पहले पिछले वाले में डिस्क्रस कर चुकर कि अपने क्या positive होगा तो यह plus M हो जाएगा और यह अपना क्या होगा opposite है यह ऐसा है तो यह ऐसा ही कि नहीं तो यह अपने क्या होगा minus 2M हो जाएगा तो आप हम यहाँ पर क्या करेंगे यह रेंज दिखाएंगे X का X की रेंज कितनी है 2L अपन में 3 इसे लेकर के कहां तक ही है L तक ही है ठीक है तो बस अब मुझे करना क्या है पहले अपने निकालेंगे D के बॉट फिर अपने निकालेंगे B के बॉट तो यहाँ पर M D निकाल दो जहाँ पर X के रेंज कितनी होगे 2L अपन में 3 होगी तो यहाँ पर रखो बता क्या होगा अच्छे यह बता अपने क्या हो जाएगा माइनस M हो जाएगा तो this is M अपन में L इंटो X के रेंज कितनी है 2L अपन में 3 दिया 2L अपन में 3 यह अपन में 3 यहाँ पर रखो माइनस M हो जाएगा इसको solve गड़ो बता कितना होगा this is L this cancel हो गया है now this will be how much this is माइनस M अपन में 3 तो M D के रेंज कितनी होगे माइनस M अपन 3 हो जाएगा अब मुझे क्या निकालना है M B निकालना है जहाँ पर X के वेली कितनी होगे L D होगी है तो यहाँ पर रखो M अपन में L इंटू L माइनस M ओके तो यह L अपना M बचा है और यहाँ देखो अपना क्या माइनस M है तो M माइनस M भी 0 तो यहाँ पर आते हैं ड्रॉ करेंगे जब तो मुझे रिधान किस पर रखना है M D पर रखना है यहाँ अपना कितना negative है M by 3 और यहाँ अपना क्या है 0 है ठीक है तो M by 3 मतलब नेगेटिव है तो यहाँ से M by 3 मतलब मालो कितना है इतना distance नीचे है तो यहाँ से अपना नीचे आएंगे नीचे आ करके फिया कर दिंग इसको 0 यह वाला पंड़ अपना 0 दिया है तो यहाँ पर लिख लो negative यह अपना क्या है positive है तो यह बन गे अपना bending moment diagram और यहाँ पर लिख लो M by 3 which is negative यह जो access होता है यह अपना 0 वाला होता है इसको पर जो जाएगा अपना positive होगा इसको जो नीचा आएगा अपना negative होगा तो इस वीडियो पर इतना ही है आपको I hope कि आपको मैं इस वीडियो में अच्छे समझा पाया हूँ कि इस problem का जो SF diagram और BM diagram को draw कैसे करते हैं झांको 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 झांको